घमासान और तेज होने जा रहा है। न्यायालय खुलेंगे, वादी और प्रतिवादी अपने अपने प्रार्थना पत्र न्यायालय में प्रस्तुत करेंगे। शाही मस्जिद ईदगाह कमेटी पहले खुद को न सुने जाने का आधार बनाकर अमीन निरीक्षण के आदेश पर रोक लगाने की मांग करेगी। वहीं कुछ मामलों के वादी खुद को पक्षकार बनाने के साथ ही निरीक्षण के दौरान उपस्थित रहने की अनुमति न्यायालय से मांगेंगे। श्रीकृष्ण जन्मस्थान मामले में दिल्ली निवासी विष्णु गुप्ता के बाद अपर सिविल जज सीनियर डिवीजन तृतीय सोनिका वर्मा के न्यायालय ने 8 दिसंबर को विवादित स्थल का अमीन निरीक्षण करने के आदेश दिया था। इसकी रिपोर्ट 20 जनवरी तक मांगी गई थी। इसके बाद न्यायालय में शीतकालीन अवकाश हो गया। अब आज से न्यायालय खुल गए हैं। ऐसे में हिंदू और मुस्लिम पक्ष ने अपने अपने प्रार्थना पत्र प्रस्तुत करने की तैयारी की है।